हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। तो बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे reading campaign English worksheet number thirty one, class first, week six. Date है बच्चों ट्वेंटी थर्ड फरवरी। थीम है बच्चों लेट्स रिसाइकल प्लास्टिक. तो देखिए बच्चों, प्लास्टिक को किस तरह से रिसाइकिल किया जाता है, किस तरह से वापस यूज़ किया जाता है। Hello dear children, I hope you all are fine and keeping well. तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Do you remember how Kittu and his friends enjoy a bath in the river after removing all the plastic waste from it? तो देखिए बच्चों, लास्ट क्लास में हमने देखा कि किट्टू और उसके फ्रेंड्स जो थे उन्होंने किस तरह से इंजॉय करा प्लास्टिक रिमूव करके रिवर से। Let us read what our animal friends are doing this week. तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कि हमारे जो फ्रेंड्स हैं, एनिमल फ्रेंड्स, वो आज क्या करेंगे। ठीक है, Kittu told his friend that Montu birthday was coming up. Kittu ने बोला कि मोन्टू का बर्थडे आ रहा है। They started planning for a gift for Montu. वो सभी मिलकर और किस, किसके लिए, मोन्टू के लिए जो है गिफ्ट अरेंज कर रहे थे कि उसे क्या गिफ्ट हम देंगे। ठीक है बच्चों, let us read what Montu's friends are planning. अब हमें देखना है कि मोन्टू के जो फ्रेंड्स हैं वो क्या प्लान कर रहे हैं। तो बच्चों, आप सभी ध्यान से सुनिएगा जो भी मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। ठीक है, Kittu met with Mithu, Jumbo, Hoppy and TikTok to plan for a birthday gift for Montu. बच्चों, किट्टू किस किस से मिला? मिट्ठू, जम्बो, हॉपी, टिक टिक से मिला कि हमें क्या गिफ्ट अरेंज करना है। ठीक है बच्चों, Hoppy wanted to use the plastic waste that was lying near the river side. Hoppy ने सोचा कि जो प्लास्टिक वेस्ट रिवर के पास में जो पड़ा है उसे हमें रीयूज़ करना चाहिए। He wanted to recycle that plastic and make a gift for Montu. और वो इस प्लास्टिक को रीयूज़ करना चाहता था, उससे कुछ गिफ्ट वो बना करके और मोन्टू को देना चाहता था। ठीक है, Can you guess what they made with the plastic bottles for Montu's birthday gift? क्या बच्चों आप लोग गैस कर सकते हो कि वो मोंटू के बर्थडे के लिए क्या गिफ्ट बना रहे होंगे? Discuss is with your teacher. You may also try to make something with the waste plastic bottles with the help of your elders. Share the picture with your teachers too. अब देखिए बच्चों, आप कुछ भी प्लास्टिक बॉटल्स का बना सकते हैं अपने एल्डर्स की हेल्प से, ठीक है। और इसका जो पिक्चर है वो आप सभी को अपने टीचर से शेयर करना है। Got it? तो देखिए बच्चों, हम बता सकते हैं यहाँ पे कि फ्रूट होल्डर, बास्केट या फिर कप पानी पीने के लिए ये वो बनाएँगे। तो हम यहाँ लिख सकते हैं I guess they made fruit holder, जिसे हम बास्केट बोल सकते हैं, और a cup for drinking water. Okay, next है बच्चों talk time. Dear children, look at the picture given on the right hand side carefully. What do you think the things in the picture are talking about? Imagine and create their dialogue. तो देखिए बच्चों, ये क्या बात कर रहे होंगे, तो हम यहाँ लिख सकते हैं, ये बोल रहे हैं, इन इसने बोला होगा why you come again and again with wood, I have to be darken because of every day. इसने ये बोला होगा कि तुम हमेशा वुड के साथ क्यों आ जाते हो इस एक्स को, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे why you come again and again with wood, I have to be darken because of you every day. तो इसने बोला है what can I do, मैं क्या कर सकता हूँ, I am forced to this do this, मुझे फोर्स किया जाता है ये करने के लिए। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी से सॉल्व करेंगे। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.